हे गाइस, आज डिनर बनाएंगे low on calories, high on protein और लेस ऑयल और वेट लॉस डिनर और डिलीशियस इतना। और इस paneer tikka का नाम आपको पता है मैंने क्या दिया है? इसका नाम है tension free hassle free paneer tikka. किसी भी बर्थडे ओकेजन पार्टी में आप बस बना के रख दीजिए, प्रिपरेशंस करके रख दीजिए, इतना इजी हो जाएगा इसको फाइनली बनाना। चलिए 15 स्टिक्स paneer tikka का मैं मेजरमेंट आपको बताती हूँ, एग्जैक्टली फॉलो करिएगा, कहीं पे आपकी मिस्टेक नहीं होगी। 600 ग्राम पनीर लीजिए 15 स्टिक्स के लिए और दो मोटे प्याज और दो मोटी शिमला मिर्च को कट करिए। एक स्टिक में मैं तीन पनीर, दो प्याज और दो शिमला मिर्ची के क्यूब्स लगाऊंगी और ये धनिया पत्ती, पुदीना, ये सब आप ऐड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है डेढ़ कप Hung curd. ये कर्ड होता है जो दही को हम रात को फ्रिज में चलनी में डाल के रख देते हैं, सुबह रेडी हो जाता है थिक वाला कर्ड। वो डेढ़ कप लीजिए, उसमें ऐड करिए दो तीन चम्मच kashmiri लाल मिर्च, फिर ऐड करिए धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और फिर हम इसमें ऐड करेंगे आमचूर और ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट जो हमने अदरक और लहसुन को पीस के रखा था। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी ये Sattu का आटा। Sattu के आटे के बेनिफिट्स तो आपको पता ही है, मेरे लास्ट वीडियो का मैं लिंक आपको दे दूँगी। आपके पास ये नहीं हो तो आप besan भी यूज़ कर सकते हैं, but I love to add this sattu का आटा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच सरसों का ऑयल। ये मेरा वुड प्रेस्ड ऑयल है, डोंट यूज़ रिफाइंड ऑयल्स। फिर इसमें ऐड करिए कुछ फ्रेश धनिया पत्ती कटी हुई, फ्रेश पुदीने को बारीक काट के हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे स्पैटुला की हेल्प से साइड से अंदर की ओर ले जाते हुए अच्छे से मिक्स करिए। अच्छे से हमारा ये मैरिनेशन मिक्स हो जाएगा। फिर इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे टू और थ्री टेबल स्पून kasoori methi हाथ से क्रश करके। ये एक अच्छा फ्लेवर देती है इसमें। फिर आप इस स्टेज पे taste कर लीजिए, कुछ आपको मिर्ची नमक वगैरह ऐड करना हो तो ऐड कर लीजिए, खटाई कम लग रही है तो अमचूर ऐड कर लीजिए। फिर इसमें ये पनीर के पीसेस, Capsicum के क्यूब्स और Onion के क्यूब्स को अच्छे से ऐड करके स्पैटुला की हेल्प से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से पूरा ये मैरिनेशन है ना, इसमें कोट हो जाएगा आपके paneer tikka के इसमें। फिर ये स्टिक्स है ना, ये बाज़ार में इजीली मिलती है, हमारे काम को बहुत इजी बनाती है और अट्रैक्टिव बनाती है।
ये फिफ्टीन स्टिक्स मैंने ले ली है और एक एक स्टिक्स में मैं इन्हें ऐसे इंसर्ट करती जा रही हूँ। तो एक स्टिक में मैंने लिया है तीन पनीर, दो प्याज और दो शिमला मिर्च। बस कुछ नहीं करना है, हमारा पूरा काम तो हो गया। सारी ये स्टिक्स को हमने ऐसे प्लेट में रख के और अब हम इसे फ्रीज़ में रख देंगे। शाम को बनाना है तो आप सुबह आराम से इसे मैरिनेट करके फ्रीज़ में रख दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर इसमें अब्जॉर्ब हो जाएगा। अब हम फटाफट से बनाते हैं इस paneer tikka को जो कॉम्प्लीमेंट करती है ना, वो लाइट ग्रीन वाली टैंगी सी मिंट वाली चटनी। तो उसके लिए हम लेंगे थोड़ा रोस्टेड पीनट्स, कोई दस से बारह मूँगफली मैंने ली है रोस्ट की हुई। फिर इसमें ऐड करेंगे थोड़ा अदरक, हरी मिर्च और ये धनिया पत्ती, पुदीना और थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी मैं ऐड कर रही हूँ। आपके पास है तो कर दीजिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इनको ऐड करके फिर हमने इसमें ऐड किया है क्यूमिन सीड्स, जीरा और नींबू और फिर अब हम इसे चर्न कर लेंगे। अब ये मिक्सचर जब चर्न हो जाएगा तब हम इसमें बाद में ऐड करेंगे वही थिक कर्ड जो हमारे पास अवेलेबल था ना, paneer tikka में हमने यूज़ किया था, वो थोड़ा दही डाल देंगे और Pink Himalayan salt ऐड कर देंगे। ये दोनों चीज़ें हमने बाद में डाली है और फिर इसे एक बार फाइन ग्राइंड कर लेंगे सारी चीज़ों को और ये रेडी हो गई हमारी टेस्टी सी टैंगी चटनी। अब हम फटाफट से बनाते हैं लच्छा प्याज, जिसके बिना तो ये paneer tikka की प्लेटर इनकम्प्लीट है। तो प्याज को ऐसे लच्छा वाले शेप में कट कर लीजिए, फिर इसमें ऐड करिए लाल मिर्च, pink Himalayan salt, chaat masala और ये पुदीने को ऐसे हाथ से क्रश करके ऐड करेंगे ना, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। ये सब ऐड कर दीजिए और फिर इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड करेंगे और फिर इसे मिक्स कर दीजिए और ये रेडी हो गया आपका लच्छा प्याज और चटनी। अब फटाफट से हम बनाते हैं paneer tikka. इस इन्हें ग्रिल करने के लिए मेरे पास ये पैन है, मैं इसमें कर रही हूँ। आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल नॉन स्टिक तवे पे कर सकते हैं या ग्रिलर पे भी कर सकते हैं, बट ये पैन बहुत अच्छा है एंड मुझे ये पर्सनली पसंद है। इसमें एक बार में सिक्स स्टिक्स आ जाती है। तो हमने ये फाइव स्टिक्स को इसमें लगा दी है। और अब देखिए, ये मैं आपको स्मोकी इफ़ेक्ट देने के लिए बताती हूँ कि जो गैस की फ्लेम होती है ना, जब उस पर आप paneer tikka को रोस्ट कर ले तो फिर उसके बाद गैस की फ्लेम पे इसे चैव करिए। इतना अच्छा बर्न्ट टेस्ट आएगा कि आपको इसमें स्मोक लगाने की ज़रूरत ही नहीं है कोयले से। आप एक बार इसे ऐसे ट्राई करके देखिएगा, सच बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये रेडी हो गए हमारे सुपर डिलीशियस paneer tikka के स्टिक्स और इसे हम सर्व कर रहे हैं लच्छा प्याज और चटनी से। एक बार आप इस तरीके से बना के देखिए, मतलब you will love it. और आपके गेस्ट्स को तो ये इतना इम्प्रेस करेगा ये होममेड paneer tikka कि मतलब it will make your day. And please subscribe my channel.